समझ में आ गई? ठीक है। अब हम एस थ्री ना पैथोलॉजिकल भी सुनते होते हैं। देखिए अब हम एस थ्री पैथोलॉजिकल किस डिजीजेज में सुनते हैं, ये एमसीक्यूज आ जाता है। हम एस थ्री सुनते हैं माइट्रल रिगर्जिटेशन वाले पेशेंट के अंदर सुनते हैं, अयोटिक रिगर्जिटेशन वाले पेशेंट के अंदर सुनते हैं, और heart फेलियर वाले पेशेंट के अंदर भी क्या सुन सकते हैं, pathological S three heart sound सुन सकते हैं। इन सब के अंदर क्या हो रहा है, एट the end fluid तो बच्चों बढ़ रहा है ना, फ्लूइड heart से बाहर नहीं जा रहा, तो इस केस में भी क्या होगा, हम एस थ्री पैथोलॉजिकल इस पेशेंट के अंदर सुन सकते हैं। और क्या होता है जी, S four heart sound always pathological. एक पहला एमसीक्यू एग्जामिनर पूछेगा कि जी जो एस फोर heart साउंड है क्या ये फिजियोलॉजिकल होती है कि पैथोलॉजिकल होती है, तो आपने बताना है कि जी एस फोर heart साउंड क्या होगी, ऑलवेज पैथोलॉजिकल। और ये किन पेशेंट के अंदर कॉमन होती है, हाइपरट्रॉफी वाले पेशेंट के अंदर। ये एग्जामिनर एमसीक्यूज पूछता है कि हाइपरट्रॉफी वाले पेशेंट के अंदर, एक पेशेंट है उसके heart की हाइपरट्रॉफी होगी, heart मसल्स की, मुझे बताएं उसके अंदर हम कौन सा heart साउंड सुनेंगे, तो आपने बताना है जी बच्चों एस फोर heart साउंड सुनेंगे। एस वन कब सुनते हैं, जब हमारा माइट्रल ट्राइकस्पिड वाल्व बंद होता है। एस टू हम कब सुनते हैं, जब सेमिल्यूनर वाल्व बंद होते हैं। एस थ्री क्या होती है, कुछ पेशेंट्स के अंदर, कुछ बच, अ, कुछ केसेस में हमारे पास फिजियोलॉजिकल होती है और कुछ केसेस के अंदर हमारे पास पैथोलॉजिकल होती है। अब फिजियोलॉजिकल किस केस में होती है, child के केस में फिजियोलॉजिकल होती है, और किस केस में फिजियोलॉजिकल ये हो सकती है, एथलीट्स के केस में फिजियोलॉजिकल हो सकती है, हाइपरटेंशन में भी तो हो सकती है। कौन सी हाइपरटेंशन में हो सकती है ज़बीउल्लाह? प्रेगनेंसी। आप ये कह रही हैं, इसकी बात कर रहे हैं एस फोर की, जी हो सकती है। एस फोर आपकी हाइपरटेंशन में भी क्या हो सकती है, सुन सकते हैं। अब क्यों हाइपरटेंशन के अंदर हम एस फोर सुन सकते हैं, देखें हाइपरटेंशन भी क्या करवाती है, हमारी हाइपरट्रॉफी करवाती होती है heart की, ठीक है। एट the end क्या हो रहा है, हाइपरट्रॉफी हो रही है, तो क्या उस पेशेंट के अंदर आप एस फोर सुन सकते हैं? डेफिनेटली एस फोर भी सुन सकते हैं, ठीक है। जिस केस में भी आपके heart की हाइपरट्रॉफी हो रही है ना, तो उस केस के अंदर आप क्या सुनेंगे, एस फोर heart साउंड सुनेंगे, ठीक है। अब हाइपरटेंशन भी क्या करवा रही है, अब ब्लड प्रेशर किसी का इंक्रीज हुआ है तो heart की तरफ ज्यादा से ज्यादा ब्लड जा रहा है, जब heart की तरफ ज्यादा से ज्यादा ब्लड जाएगा heart उतना ज्यादा काम करेगा, जब उतना ज्यादा काम करेगा उसकी हाइपरट्रॉफी हो जाएगी, तो क्या हम उस पेशेंट के अंदर एस फोर सुन सकते हैं? डेफिनेटली उस पेशेंट के अंदर हम क्या कर सकते हैं, एस फोर heart साउंड भी सुन सकते हैं। यहाँ तक किसी का कोई भी क्वेश्चन है पूछ लें, वरना हम आगे अपना कार्डियक साइकिल कंटिन्यू करेंगे। बस आपको थोड़ा सा ओवरव्यू देना था, ये एनाटॉमी का पोर्शन है, ये इंपॉर्टेंट है। हाँ जी समझ आ गई बाकी सबको? बाकी सारे सो रहे हैं, तो कीर बाकी सारे किधर है, पार्टिसिपेट करो यार। हफ्सा, तोकीर, उबैब, ठीक है जी, ठीक है, ओके। अब हम बात करते हैं बच्चों कार्डियक साइकिल की। आप मुझे बताएं कि what about the older age, किस किस के अंदर बात कर रहे हैं, को किस heart साउंड की बात कर रहे हैं?
एस फोर सुन सकते हैं, ओल्डर एज में भी सुन सकते हैं, क्यों नहीं सुन सकते? उस, उस पेशेंट के अंदर भी हाइपरट्रॉफी हो रही होती है, तो इसीलिए हम क्या करेंगे, एस फोर इस patient, S, S three will pathological in older age. क्या कह रहे हैं, S three will pathological in older age, हाँ जी सुन सकते हैं उस पेशेंट के अंदर भी। क्यों? क्योंकि उस पेशेंट के heart क्या होगा, heart मसल्स क्या होंगे, वीक हो जाएंगे। जब उसके heart मसल वीक हो जाएंगे ना, तो एट्रिया से ब्लड फौरन रश करके क्या करेगा, वेंट्रिकुलर की तरफ ज्यादा से ज्यादा जा रहा होगा, इसीलिए हम उस पेशेंट के अंदर क्या सुन सकते हैं, एस थ्री सुन सकते होते हैं, ठीक है। हाँ जी क्लियर है यहाँ तक। अभी यार ये अभी हम करते हैं, पहले हम कार्डियक साइकिल कर लें, फिर उसके बाद इसके जो जितने भी पैथोलॉजिकल पॉइंट है ना, मैं एक दफा आपको बुक से रीड आउट करवा दूंगा, ये आपकी सारी books पे पॉइंट लिखे हुए हैं, ठीक है। पहले हम कार्डियक साइकिल कर लें, ये मैंने ओवरव्यू इसीलिए दिया क्योंकि आपको अगर ये heart के पता होंगे, साउंड्स पता होंगे, तो आपको कार्डियक साइकिल सारा समझ में आएगा ना, ठीक है। अब मुझे आप बताएं कार्डियक साइकिल आपने किधर पढ़ना है, व्हाइट पेज पे पढ़ा दूं, बोर्ड पे पढ़ा दूं या बुक, बुक के ऊपर ही पढ़ा दूं? क्योंकि यहाँ पे जगह कम है और ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसके इस पे बहुत शॉर्ट लिखा हुआ है ना आपकी बुक पे, फर्स्ट एड वाली बुक पे। अगर आप व्हाइट बोर्ड पे कहते हैं हम वहां पे भी पढ़ लेंगे। बताएं जल्दी जल्दी, व्हाइट पेज पे पढ़ा दूं क्योंकि वहां पे मैं पॉइंट्स लिख दूंगा साथ साथ, तो वो आप सारे देख लीजिएगा। ठीक है जी, हम इसको व्हाइट पेज पे पढ़ लेते हैं, आपको वहाँ पे समझ भी अच्छी आ जाएगी। ठीक है, ओके जी, ओके। अच्छा जी, सबसे पहले heart, आपने जब कार्डियक साइकिल स्टार्ट करना है ना, तो कार्डियक साइकिल में आपने हमेशा एक बात याद रखनी है कि इसमें हमने क्या-क्या चीजें देखनी है। इसमें हमने ये देखना है कि जो ब्लड है वो एट्रिया से किधर जा रहा है, आपके वेंट्रिकुलर की तरफ जा रहा है। किस फेज में हम एस वन heart साउंड सुनेंगे, किस फेज के अंदर हम एस टू heart साउंड सुनेंगे, किस फेज के अंदर हम एस थ्री heart साउंड सुनेंगे और किस फेज के अंदर हम एस फोर heart साउंड सुनेंगे। और हम इसके अंदर कुछ वेव्स भी देखेंगे, उसमें ए वेव होगी, उसमें वी वेव होगी, एक्स होगी, वाई होगी, वो सारी हम डिटेल में अभी डिस्कस करेंगे। ठीक है, सबसे पहले जो हम इसमें फेज देखेंगे वो है जी एट्रियल सिस्टोल। अब देखें बच्चों, नाम से ही पता चल रहा है एट्रियल सिस्टोल। एट्रिया इसके अंदर क्या कर रहा है बच्चों, कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है। जब बच्चों एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट करता है तो कौन सी वेव बनती है हमारे पास, पी वेव ईसीजी पे बनती है। ठीक है, ये आपको सर ने बताया होगा कि जब भी आपका एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट करता है तो क्या वो होता है, पी वेव बनती है। और एट्रिया को मैसेज कौन देता है आपका, एसए नोड, जो आपके heart के ऊपर पड़ा होता है ना, जो आपकी इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी heart की कंट्रोल करता है, वो एसए नोड होता है। ठीक है, एसए नोड ने आपको एट्रिया को मैसेज दिया, एट्रिया ने आगे से क्या प्रोड्यूस की बच्चों हमारे पास, पी वेव प्रोड्यूस की। अब देखिए ये मेरे पास एक heart है, फॉर एग्जांपल इसको समझ लीजिए, ये एक heart है। ठीक है, ये पड़ा हुआ हमारे पास क्या है, राइट एट्रियम, ये पड़ा है लेफ्ट एट्रियम, ये राइट वेंट्रिकुलर और ये लेफ्ट वेंट्रिकुलर। इधर हमारे पास क्या पड़ा हुआ है, माइट्रल वाल्व, ये ट्राइकस्पिड वाल्व, ये पल्मोनरी वाल्व और ये एओर्टिक वाल्व। हमारे पास ऐसे ब्लड आया, ये देखिए ऐसे ब्लड आया, ये किधर गया हमारे पास, लेफ्ट एट्रियम में। इधर पड़ा हुआ क्या, ऐसे नोड हमारे पास इधर पड़ा हुआ है। अब ऐसे नोड ने सारे कार्डियक मसल्स को क्या करना है, मैसेज देना और क्या करवाना है, एट्रिया की कॉन्ट्रैक्टिलिटी स्टार्ट करवानी है, किसके, heart की मसल्स की। ये हमारे पास क्या आ रहा है बच्चों, प्री लोड आ रहा है, जो heart की तरफ ब्लड आता है ना, ये ऐसे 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 हमारे पास ब्लड आया। आपने हमेशा बात याद रखनी है, जो 80% हमारा ब्लड होता है ना, वो विदाउट कॉन्ट्रैक्शन वो आपका किधर जाता है, वेंट्रिकल के अंदर जाता है, ठीक है। कितना परसेंट, 80%। देखें अब इस पेशेंट के अंदर क्या आया, ब्लड आया, ब्लड इधर से आया लेफ्ट एट्रियम में, लेफ्ट एट्रियम में गया वो किधर आगे, लेफ्ट वेंट्रिकुलर से, लेफ्ट वेंट्रिकुलर में गया, ठीक है। अब इस पेशेंट के अंदर क्या हुआ, 80% तो विदाउट कॉन्ट्रैक्शन चला गया, जो आपके पास बच्चों 20% रहेगा ना, वो with the help of contraction blood जाएगा। अब आप मुझे बताएं, मैंने आपको भी एक यहाँ पे पॉइंट बताया कि इस पेशेंट के अंदर 80% ब्लड विदाउट कॉन्ट्रैक्शन गया और 20% जो ब्लड है वो किधर गया, with the help of contraction गया, किधर, आपके वेंट्रिकल के अंदर गया। नंबर वन इंपॉर्टेंट पॉइंट। शुरू में जब मैंने आपको heart साउंड बताई थी, मैंने आपको ब-, बताया था कि एस थ्री वो होती है कि जो फॉरन से एट्रिया से, यहाँ से एट्रिया से रश करके आपके वेंट्रिकुलर के अंदर चले जाए, उस केस के अंदर जो heart साउंड प्रोड्यूस होती है वो एस थ्री होती है। ये देखें 80% तो इटसेल्फ खुद ही जा रहा है ना यहाँ से ब्लड, जब ये लेफ्ट एट्रियम से लेफ्ट वेंट्रिकुलर के विदाउट एनी कॉन्ट्रैक्शन गया, तो क्या बच्चों इसके अंदर S three heart sound produce हो सकती है? जल्दी जल्दी बताएं, जल्दी बताएं, समझ आई? वेरी गुड, अर्ली डायस्टोल, इसके अंदर S three heart sound produce होगी, ठीक है जी। एक इंपॉर्टेंट बात और देखें, ठीक है, एक इंपॉर्टेंट एट्रियल सिस्टोल में आपने याद रखना है कि क्या होगा कि विदाउट 80% क्या करेगा, आपका ब्लड जाएगा किधर, आपका वेंट्रिकुलर के अंदर चला जाएगा। नंबर वन इंपॉर्टेंट पॉइंट, ठीक है। एट्रियल सिस्टोल यही होता है, आपने बस इतनी बात याद रखनी है कि ब्लड आपका किधर गया, पी वेव इस पे प्र-, बनी, ब्लड आपका किधर चला गया, एट्रिया से वेंट्रिकुलर के च-, अंदर चला गया। This is known as atrial systole. अब देखें कि जब हमारे पास ये गया एट्रिया से ब्लड गया किधर, वेंट्रिकुलर के अंदर, इसकी वजह से ना एक वेव प्रोड्यूस होती है, that is known as A wave. ये हम किसकी वेव देख रहे हैं अब, जगुलर वेनस प्रेशर की क्या देख रहे हैं, वेव्स देख रहे हैं, कर्व्स देखते हैं, ठीक है। ये भी हम ईसीजी पे देख रहे होते हैं। कौन सी वेव देखते हैं, ए वेव। एग्जामिनर पूछेगा एट्रियल सिस्टोल वाले पेशेंट के अंदर एसए नोड से ब्लड गया किधर, आपका पी वेव बनी, कॉन्ट्रैक्टिलिटी मिली heart को, उसकी वजह से आपकी पी वेव बनी, और जो जगुलर वेनस प्रेशर की जो कर्व है वो कौन सा कर्व बनेगा, तो आपने बच्चों बताना है इसमें ए वेव बनेगी, ठीक है, ए वेव बनेगी इसके अंदर। ये दूसरा एमसीक्यू था, आपने याद रखना है।
अब एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट किया, अब नीचे बात करते हैं दूसरी फेज की, ठीक है। अब जो इस पेशेंट के अंदर, इसके अंदर जो दूसरी फेज होगी ना फिजियोलॉजिकल, वो होगी आइसोवॉल्यूमेट्रिक वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन फेज। अब इसके अंदर पता क्या होगा, इस पेशेंट के अंदर ना, अब इसके अंदर, इसके अंदर आइसोवॉल्यूमेट्रिक वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन फेज के अंदर आपके बच्चों वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करेंगे, ठीक है। जब आपके वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्ट करते हैं ना, तो हमें ईसीजी पे एक वेव मिलती है, that is known as QRS complex, जो हम ईसीजी पे देखते हैं, ठीक है। इस पेशेंट के अंदर क्या हुआ, आपके वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्ट किए, जब वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्ट करेंगे तो इसकी वजह से हम क्या, हमें क्या मिलेगा, क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स मिलेगा, ठीक है। अब देखें इस पेशेंट के अंदर क्या होगा कि मैंने आपको शुरू में यहाँ पे डायग्राम में क्या बताया था कि 80% क्या करेगा, लेफ्ट एट्रियम से लेफ्ट वेंट्रिकुलर की तरफ ब्लड जाएगा, ठीक है। अब देखें बच्चों, यहाँ पे मैं एक और आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट बताने लगा हूँ। ये देखें, ये लेफ्ट, ये मैंने heart बना दिया, फिर से ये लेफ्ट एट्रियम, ये दोनों साइड पे ना इकट्ठा काम चल रहा होता है, ठीक है, ये आपने याद रखना होता है। लेफ्ट एट्रियम में भी वही चल रहा है, राइट एट्रियम में भी वही चल रहा है, ठीक है। लेफ्ट वेंट्रिकुलर, एक मिनट जब भी मैं जरा ये पॉइंट कंप्लीट कर लूं फिर मैं आपको बताता हूँ जो आपका क्वेश्चन हुआ। देखें क्या हुआ इस पेशेंट के अंदर, जब आपका ब्लड चला गया तो ये बात कंबाइन कॉन्ट्रैक्ट करें, हाँ जी हाँ जी, मैंने आपको ये कहा ये बोथ इकट्ठे एक साथ काम कर रहे होते हैं। मुझे जरा एक पॉइंट कंप्लीट करने दीजिए वाला। देखें लेफ्ट एट्रियम से ब्लड गया बच्चों किधर, लेफ्ट वेंट्रिकुलर के अंदर। अब यहाँ पे कितना ब्लड था हमारे पास, फॉर एग्जांपल हमारे पास हंड्रेड एम एल ब्लड था, ठीक है। जब हमारे पास हंड्रेड एम एल ब्लड यहाँ पे वेंट्रिकुलर के अंदर चला जाएगा ना, तो ये जो माइट्रल वाल्व और ट्राइकस्पिड वाल्व होते हैं ना बच्चों, ये दोनों बंद हो जाएंगे, ठीक है। क्यों? क्योंकि ब्लड वापस ना चला जाए, ठीक है। हंड्रेड एम एल ब्लड था लेफ्ट एट्रियम में, वो हंड्रेड का हंड्रेड हमारे पास किधर चला गया, लेफ्ट वेंट्रिकुलर और राइट वेंट्रिकुलर दोनों के अंदर चला गया, ठीक है। माइट्रल वाल्व और ट्राइकस्पिड वाल्व को क्रॉस करके जब ये हंड्रेड का हंड्रेड लेफ्ट वेंट्रिकुलर में चला गया और माइट्रल वाल्व और ट्राइकस्पिड वाल्व जब आपस में बंद होते हैं, मैंने आपको शुरू में बताया था कौन सी heart साउंड प्रोड्यूस होती है, जल्दी बताएं। शुरू में जब लेक्चर स्टार्ट हुआ मैंने बताया फर्स्ट heart साउंड इस पेशेंट के अंदर सुनेंगे, एस वन सुनेंगे, ठीक है। पता चल गया एस वन heart साउंड कैसे प्रोड्यूस होती है, जब आपके क्या हो, माइट्रल वाल्व और ट्राइकस्पिड वाल्व दोनों एक साथ क्लोज हो तो इसकी वजह से एक heart साउंड प्रोड्यूस होती है, that is known as first heart sound, ठीक है। अब देखिए इस पेशेंट के अंदर ना मैंने आपको यहाँ पे बताया था ये पल्मोनरी वाल्व था और ये क्या है इसका एओर्टिक वाल्व, ये दोनों अभी बंद हैं, ठीक है, ये दोनों इस फेज के अंदर बंद है। क्यों? क्योंकि आपका क्या हो रहा है, लेफ्ट वेंट्रिकुलर अभी फिल हुआ ही है, ठीक है। इससे अगली फेज में जाएंगे ना जब, उसके अंदर क्या होगा, आपका एओर्टिक और पल्मोनरी वाल्व खुलेगा और ब्लड आपका एओर्टा से पूरी बॉडी में जाएगा, ठीक है। अभी ये दोनों क्या है, क्लोज है। एग्जामिनर ये पूछता है क्वेश्चन कि आइसोवॉल्यूमेट्रिक वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन फेज के अंदर ये बताएं आपका एओर्टिक वाल्व बंद होता है कि ये ओपन होता है, या वो आपसे ये पूछेगा कि आपका माइट्रल वाल्व और ये ट्राइकस्पिड वाल्व आइसोवॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन फेज में ओपन होता है या क्लोज होता है। तो आपने बताना है कि इस फेज के अंदर आपके बच्चों सारे वाल्व बंद होते हैं, माइट्रल भी बंद होता है, ट्राइकस्पिड भी बंद होता है, एओर्टिक भी बंद होता है और पल्मोनरी भी बंद होता है। ठीक है, जहां पे भी बच्चों आइसोवॉल्यूमेट्रिक की बात आएगी ना तो आपने कहना है कि वाल्व सारे बंद।